दोस्तो आपका एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे तो आज हम जा रहे हैं गुप्त काशी विश्वनात मंदिर यहीं पे शेवजी ने नंदी का रोप लिया था पांड़ो से छुपने के लिए यहीं शेवजी विलुप्त होके पंच कैदार में प्रकट हुए मंदिर में प्रवेश करते ही सबसे पहले मनी करनी का नामक कुंड आता है और इस कुंड में दो जलधाराय बैती है जो की एक गंगा नदी से आती है और दूसरी यमुना नदी से मंदिर के प्रवेश द्वार पे दो द्वार पाल इस्तापित है और उपरी भाग में पैरवजी है जिने शेवजी का रोद्र रूप माना जाता है यहाँ मंदिर पांच हजार वर्ड्स पुराना है और पांड़ों ने इसको बनवाया था उससे पहले इस गाव को मांडी नाम से जाना जाता था केदारना त्यात्रा में इस मंदिर को मुख्य पड़ाव माना जाता है अर्द नारेश्वर मंदिर विश्वनात मंदिर के बाई तरफ है इस मंदिर में जो मूर्ती है वह आदी शिव जी की है और आदी पारवती जी की है इस ही कारण इस मंदिर को अर्द नारेश्वर मंदिर कहा जाता है और इस मंदिर को गुब्द काशी इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये काशी विश्वनात का मंदिर है और यहीं पे भगवान शिव ने पांडवों से छुपने के लिए गुब्द वास किया था पांड़ों ने इस मंदिर को अन्य पंच कैदार मंदिर जैसा ही बनवाया है तो दोस्तों आपको कैसा लगा गुब्द काशी का, काशी विश्वनात का मंदिर और अर्द नारेश्वर मंदिर कमेंट करके जरूर बताईए और हमारे चैनल को सबस्क्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, जै हिन जै भारत